नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं 26 अक्टूबर 2018 का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर लेकर आया हूं, जो कि सभी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, पहले आप इस वीडियो को अंत तक देखें और ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। और इस वीडियो के अंत में आपसे कुछ सवाल पूछा जाएगा तो आप उस सवाल का जवाब कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर दें। और यदि आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि जो भी वीडियो मैं अपडेट करूँ आप आसानी से देख सकें। चलिए शुरू किया जाए। तो दोस्तों, आज का पहला सवाल है, सुप्रीम कोर्ट के अनुसार देश में कब से बी एस फोर वाहनों की बिक्री नहीं होगी? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एक अप्रैल 2020। दोस्तों, एक अप्रैल 2020 से इंडिया में बी एस फोर वाहनों की बिक्री नहीं की जाएगी, ऐसा आदेश सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया है। तो सुप्रीम कोर्ट के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं रंजन गोगोई, जो कि भारत के छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में इधर कुछ दिन पहले शपथ ग्रहण किए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पेटीएम पेमेंट बैंक। दोस्तों, पेटीएम पेमेंट बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सतीश कुमार गुप्ता। दोस्तों, सतीश कुमार गुप्ता को इधर हाल ही में पेटीएम पेमेंट बैंक का सीईओ और एमडी के रूप में नियुक्त किया गया है। और सतीश कुमार गुप्ता से पहले जो है पेटीएम बैंक के एमडी और सीईओ कौन थे? तो आंसर है रनु रेणु सती। और पेटीएम बैंक की स्थापना किसके द्वारा किया गया है या पेटीएम का स्थापना किसके द्वारा किया गया है? तो विजय शेखर शर्मा के द्वारा 2010 ईस्वी में पेटीएम की स्थापना किया गया है और इसका मुख्यालय जो है नोएडा में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने नई दिल्ली में दसवें परमाणु ऊर्जा सम्मेलन का उद्घाटन किया है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जितेश सिंह। दोस्तों, जितेश सिंह ने इधर हाल ही में नई दिल्ली में दसवें परमाणु ऊर्जा सम्मेलन का उद्घाटन किए हैं। तो दिल्ली के बारे में कुछ जान लेते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल और दिल्ली के उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल। दोस्तों, उपराज्यपाल जो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कई बार एग्जाम में उपराज के उपराज्यपाल के बारे में पूछा गया है कि दिल्ली के उपराज्यपाल कौन है, तो अनिल बैजल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेविड ब्रेवो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूप से संन्यास ले लिए हैं, यह किस देश के खिलाड़ी हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वेस्ट इंडीज। दोस्तों, डेविड ब्रेवो जो है ये वेस्ट इंडीज़ के खिलाड़ी हैं, जो कि इधर हाल ही में सभी क्रिकेट के सभी प्रारूप से संन्यास की घोषणा किए हैं। तो ऑप्शन ए सही आंसर होगा, वेस्ट इंडीज़। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25 अक्टूबर को आदेश अब्दुल मेहदी ने किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किए हैं? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इराक। दोस्तों, अब्दुल मेहदी जो है इराक के प्रधानमंत्री के रूप में इधर हाल ही में शपथ ग्रहण किए हैं। तो ऑप्शन बी सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौरभ कुमार ने किस देश के भारत के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किए गए हैं? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, म्यांमार। म्यांमार सही आंसर है। और म्यांमार के राष्ट्रपति हैं बिन मिंत। बिन मिंत जो है वर्तमान में म्यांमार के राष्ट्रपति हैं। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रमेश रंगनाथ किस राज्य के मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो दोस्तों रमेश रंगनाथ जी जो हैं ये इधर हाल ही में उत्तराखंड के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किए गए हैं, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। ऑप्शन ए सही आंसर है। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। लगभग पाँच पाँच न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो है चेंज हो गया है, तो उसके ऊपर मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा, तो आप निश्चिंत रहें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने दुनिया के सबसे बड़े कार्गो ड्रोन का सफल परीक्षण किया है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चीन। चीन जो है इधर हाल ही में दुनिया का सबसे बड़े कार्गो ड्रोन का सफल परीक्षण किया है। और दोस्तों चीन के जो वर्तमान में राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग, ए, ए फोर्ब्स पत्रिका के अनुसार 2018 का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति के रूप में घोषित किए गए हैं। तो ये क्वेश्चन भी आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय आर्य सम्मेलन 2018 का उद्घाटन किसने किया? अंतर्राष्ट्रीय आर्य सम्मेलन 2018 का उद्घाटन किसने किया? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रामनाथ कोविंद। रामनाथ कोविंद जी जो हैं हमारे देश के राष्ट्रपति हैं और ये जो है इधर हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय आर्य सम्मेलन 2018 का उद्घाटन किए हैं। और रामनाथ कोविंद जो है भारत के चौदहवें व्यक्ति हैं जो कि राष्ट्रपति के रूप में चुने गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2016 का सांस्कृतिक सद्भावना के लिए टैगोर पुरस्कार किसे दिया गया है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी श्री राम बजी सुतार। श्री राम बजी सुतार जी को 2016 का सांस्कृतिक सद्भावना के लिए टैगोर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और सार श्री राम जी बजी सुतार जी इनका यानी कि इनका मुख्य किस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं? तो ये एक प्रकार ये एक मूर्तिकार हैं जिन्हें 2016 का सांस्कृतिक सद्भावना के लिए टैगोर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वैश्विक कृषि नेतृत्व शिखर सम्मेलन 2018 का आयोजन कहाँ किया गया? तो आंसर आंसर हो जाएगा नई दिल्ली में। ऑप्शन बी सही आंसर है। और जैसा कि आप लोग को बताया हूँ कि नई दिल्ली के उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल और नई दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन शोषण रोकने के लिए किसने चार सदस्यीय समूह का गठन किया है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी केंद्र सरकार। केंद्र सरकार ने इधर हाल ही में कार्यस्थल पे जो महिलाओं के प्रति यौन शोषण किया जाता था उसे रोकने के लिए चार सदस्यीय समूह का गठन किया है। तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी केंद्र सरकार। और अब जान लेते हैं इन चार सदस्यीय समूह में किसे शामिल किया गया है। तो पहला है राजनाथ सिंह, दूसरा है नितिन गडकरी, तीसरा है निर्मला सीतारमन और चौथा मेनका गांधी को शामिल किया गया है। तो इस क्वेश्चन को भी अपने दिमाग में रखना है। हो सकता है एग्जाम में पूछ दे कि वह चार सदस्य कौन-कौन है। तो राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी, निर्मला सीतारमन और मेनका गांधी। लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्पार्क के वेब पोर्टल का उद्घाटन किसने किया? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रकाश जावड़ेकर। प्रकाश जावड़ेकर जी जो है इधर हाल ही में स्पार्क के वेब पोर्टल का उद्घाटन किए हैं। अब देखते हैं लास्ट वीडियो के क्यूज का क्वेश्चन। तो कल का जो क्यूज था उसमें पहला सवाल था, राष्ट्रीय विज्ञान 2018 का थीम क्या थी?
तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सतत भविष्य के लिए विकास एवं प्रौद्योगिकी। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो कि 28 फरवरी को मनाया जाता है, उसमें यानी उसका थीम क्या थी? तो सतत विकास के लिए सतत भविष्य के लिए विकास एवं प्रौद्योगिकी, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। ऑप्शन डी सही आंसर है। और दूसरा क्वेश्चन था, किसने भारतीय रिजर्व बैंक का प्रमुख प्रथम मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सुधा बालकृष्ण। सुधा बालकृष्ण जी को भारतीय रिजर्व बैंक के प्रथम मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। और आज का क्विज का क्वेश्चन है, हॉटलाइन सेवा का प्रारंभ किन दो देशों के बीच किया गया है? पहला सवाल है, हॉटलाइन सेवा का प्रारंभ किन दो देशों के बीच किया गया है? ऑप्शन है भारत चीन, भारत बांग्लादेश, भारत पाकिस्तान और भारत भूटान। और दूसरा क्वेश्चन है, लाइफ हाई का सफल परीक्षण किस किस आईआईटी संस्था ने किया है? लाइफ हाई का सफल परीक्षण किस आईआईटी संस्था ने किया है? तो ऑप्शन है कानपुर, मद्रास, बंगलौर और कोलकाता। इन चार ऑप्शन में जो आपको सही लग रहा है उसे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें। और दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। और यदि आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि जो भी वीडियो मैं अपडेट करूँ आप आसानी से देख सकें। और दोस्तों आप यदि आप डेली टेस्ट देना चाहते हैं करंट अफेयर और साइंस क्वेश्चन का, तो हमारा एक ऐप्स है जिसका नाम है करंट जीके गाइड, उसे डाउनलोड करें और उसका जो है मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो वहां पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं या प्ले स्टोर से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।